नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 25 दिसंबर 2020 शुक्रवार का दिन है और इस दिन बैकुंठ एकादशी, इसे हम मोक्षदा एकादशी भी कहते हैं। यानी कि 25 दिसंबर 2020 को साल की अंतिम एकादशी मोक्षदा एकादशी, बैकुंठ एकादशी है और इस दिन भगवान विष्णु की पूजा आराधना करने का विधि विधान है। दोस्तों, इस दिन गाय को खिला दें एक छोटी सी चीज, करोड़पति यानी कि रोडपति से करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, धन की बरसात हो जाती है और सदैव आपके ऊपर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी का वास होता है आपके घर पे, क्योंकि यह गाय को एक छोटी सी चीज कहने के लिए तो जरूर है, लेकिन ये आपको रोडपति से करोड़पति बना सकती है। दोस्तों, 25 दिसंबर 2020 को इस वर्ष की 2020 की आखिरी एकादशी है और ये मोक्षदा एकादशी, बैकुंठ एकादशी यानी बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण एकादशी है। इस दिन व्रत करने का विधान है, पूजा पाठ करने का विधान है, क्योंकि भगवान विष्णु जी का विशेष ये दिन कहलाता है और ये व्रत कहलाता है। इस दिन अगर आप व्रत करते हैं, भगवान विष्णु की पूजा आराधना करते हैं, तो आपको बैकुंठ की प्राप्ति होती है। भगवान श्री कृष्ण युधिष्ठिर के, युधिष्ठिर से कहते हैं कि अगर इस दिन अगर कोई भी भक्त अगर हमें तुलसी अर्पण करे तो उसे जीवन में किसी प्रकार की कमी नहीं रहती है, और अगर वो मन से एक बार मेरा स्मरण भी कर ले तो जीवन में कभी भी वो पाप का भागीदार नहीं होता और जीवन में दुख नहीं भोगता और धन धान से संपन्न रहता है। इसीलिए विष्णु भगवान की इस एकादशी मोक्षदा एकादशी यानी बैकुंठ एकादशी के दिन विशेष रूप से पूजा आराधना करनी चाहिए, क्योंकि यह अगहन मार्ग शीर्ष की यानी कि अंतिम एकादशी और इस वर्ष की अंतिम एकादशी होगी, शुक्ल पक्ष की है। दोस्तों, ये बहुत ही पुण्यदायी होती है। इस दिन आप पीले वस्त्र का दान कर सकते हैं, पीले यानी कि अन्न का भी दान करें। वैसे चावल नहीं खाना चाहिए एकादशी के दिन। इससे क्या होता है कि चावल मनाही होता है। भगवान विष्णु जी को इस दिन बिल्कुल भी ना खाएं। जो व्रत रखते हैं या व्रत ना करें तब भी ना खाएं। हालांकि इस दिन आप चने की दाल दान करें, पीले वस्त्र दान करें, पीले यानी कि आप हल्दी वगैरह दान करें। इससे भगवान विष्णु की सदैव कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। बात करें हैं हम कर रहे हैं यहाँ पर दोस्तों कि गाय को कौन सी ऐसी छोटी सी चीज हम खिला दें जो हमारे ऊपर भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि सदैव बनी रहे। दोस्तों, क्योंकि भगवान विष्णु एक बार जिसके ऊपर प्रसन्न हो जाते हैं, खासकर जब एकादशी में अगर कुछ पूजा आराधना आप करते हैं, क्योंकि एकादशी बहुत ही ज्यादा प्रिय दिन होता है भगवान विष्णु की, खासकर मोक्षदा एकादशी या बैकुंठ एकादशी, इसका नाम ही बैकुंठ एकादशी है, क्योंकि इस दिन अगर कुछ भी दान पुण्य करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको बैकुंठ की प्राप्ति होती है। और जो व्यक्ति बैकुंठ को एक बार प्राप्त कर ले तो भगवान विष्णु का बहुत प्यारा हो जाता है।
उसे फिर जीवन में इस सृष्टि में जन्म नहीं लेना पड़ता है। दोस्तों, बैकुंठ एकादशी या मोक्षदा एकादशी बहुत ही ज़्यादा पुण्यदायी, फलदायी है। इस दिन आप चाहें तो गरीबों को भोजन खिला सकते हैं, चावल ना खिलाएँ, वस्त्र का दान कर सकते हैं, खासकर पीले वस्त्र का दान करें। वैसे भगवान विष्णु की पूजा आराधना करने का देखिए विधि विधान एक साधारण सा है। भगवान विष्णु बहुत ही साधारण सी पूजा लेते हैं, स्वीकार करते हैं। मन से करिएगा, आप उन्हें पीले पुष्प अर्पित करिए। सबसे पहले क्या करें कि पच्चीस दिसंबर दो हज़ार बीस को शुक्रवार के दिन क्या करें, सूर्योदय से पहले आप नहा धोकर पवित्र हो जाएँ और पीले पुष्प भगवान विष्णु जी को अर्पित करें, पीले चंदन लगाएँ उनके माथे पे और आप पीला चंदन अपने माथे पे धारण करें। हो सके तो पीले वस्त्र आप यानी स्वयं भी पहने उस दिन तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और देखिए शुक्रवार का दिन भी एक अद्भुत शुभ संयोग भी पड़ रहा है और उस दिन शुक्रवार चूंकि माता लक्ष्मी जी का दिन कह, कहलाता है तो माता लक्ष्मी जी का दिन और भगवान विष्णु जी का एकादशी, ये मोक्षदा एकादशी, ये दोनों कितने शुभ संयोग में पड़ रहे हैं। तो इसलिए ये कितना अच्छा रहेगा जब आप ऐसा करेंगे और आप विधि विधान से पूजा करें और आप चाहें तो मोर का पंख अर्पित करें भगवान विष्णु जी को और चाहें तो बांसुरी अर्पित कर दे। इससे आपके घर में सदैव धन धान की वृद्धि होगी और सदैव कृपा बनी रहेगी। आपका बिजनेस व्यापार तरक्की करता हुआ नजर आएगा। आपकी नौकरी नहीं लग रही तो जल्द नौकरी लगेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी नौकरी जल्द हो या नौकरी में प्रमोशन हो, या आप जैसे दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, नौकरी नहीं लग रही, आपको लगता है कि अब नौकरी ना लगने के कोई रास्ता नहीं, तो आपको क्या करना है, भगवान विष्णु जी के शरण में जाना है। खासकर ये बैकुंठ एकादशी, मोक्षदा एकादशी तो सभी कुछ देने वाली है, इसलिए आज जरूर यानी कि करें, पूजा पाठ करें उनके विधि विधान से तो नौकरी जल्द लगेगी, धन धान से संपन्न रहेंगे। अब दोस्तों गाय को क्या खिलाएं, एक छोटी सी चीज जो आपकी हर मनोकामना पूर्ण करे और आपको रोडपति से करोड़पति बना दे। दोस्तों गाय बहुत ही यानी कि हमारे गौ माता कहते हैं और एकादशी के दिन अगर गाय को कुछ भी खिलाया जाए तो बहुत पुण्य होता है और सब कुछ यानी देने वाली गौ माता होती है। गौ माता को अगर हम ध्यान से सूर्योदय से पहले जाएं और एकादशी के दिन, एकादशी के दिन आप 25 दिसंबर के दिन सूर्योदय से पहले जब आप सोकर उठते हैं तो गाय के चरण जरूर स्पर्श करें। इससे आपको माता गौ का आशीर्वाद प्राप्त होगा। और माता गौ बोलती जरूर नहीं है लेकिन मन ही मन इतना कुछ दे देती हैं कि आपके ऊपर धन की कमी कभी नहीं रहेगी। अब आपको क्या छोटी सी चीज खिलाना है जिससे कि आपको अपने घर पे यानी धन की कमी ना रहे। दोस्तों क्या करें कि 25 दिसंबर 2020 को मोक्षदा एकादशी, बैकुंठ एकादशी के दिन आप एक रोटी बनाएं, रोटी में थोड़ा सा शहद मिला लें और शहद में आप चने की दाल थोड़ी सी रख के और आप गाय को खिला दें। यकीन मानिए धन की बरसात होगी, आपके ऊपर सदैव भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहेगी। और आप अगर कहीं भी कोई व्यवसाय कर रहे हैं, नहीं चल रहा, तो आपका व्यवसाय दिन दुगना रात चौगुनी तरक्की करेगा, राजा जैसी सुख सुविधा प्राप्त करेंगे। एक छोटी सी चीज और है दोस्तों, आप चने की दाल एकादशी, मोक्षदा एकादशी के दिन 25 दिसंबर को आप शाम के समय आप गाय को थोड़ा सा चना एक, यानी कि चने क्या करें कि चाहे तो आप अपने हथेली से, दाहिने हथेली से भी खिला दें थोड़ा सा, या आप कटोरी में भी दे दें, इससे भी बहुत लाभ होगा। और आप क्या करें कि शहद एक रोटी पे मिला लें, थोड़ी सी मिश्री मिला लें और उस एक रोटी के साथ गाय को खिला दें। यकीन मानिए धन की बरसात होगी, धन की कमी कभी नहीं होगी। क्योंकि गा, गौ माता को कोई भी चीज खिलाएं वो बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है, खासकर एकादशी के दिन। और भगवान विष्णु जी गौ माता को तो अत्यधिक यानी प्रिय होते मानते हैं, क्योंकि आपने भी जानते ही हैं दोस्तों कि भगवान श्री कृष्ण गौ माता को कितनी दूर चराने जाते थे, चौरासी कोस तक भ्रमण करते थे गौ माता के लिए। इसलिए आप अपने घर पे 25 दिसंबर को यह एक छोटी सी चीज़ यानी कि रोटी में शहद मिला लें और थोड़ी सी चने की दाल डाल के खिला दें, बस आप यकीन मानिए आपके घर में धन की माला माल हो जाएंगे, आपको कभी कमी नहीं रहेगी धन की। वैसे चाहें तो आप थोड़ा सा घास जरूर खिलाएं शाम के समय गौ माता को एकादशी के दिन, मोक्षदा एकादशी के दिन आप घास खिलाएं। और आप क्या करें कि देखिए सबसे उत्तम वस्तु देखिए, और एक चीज हम आपको बता रहे हैं जो आपको खिलाने योग्य है। आपके घर में यानी कि हल्दी होगी तो हल्दी को थोड़ा सा आप रोटी में यानी कि उसमें लगा लें और थोड़ा सा घी लगा लें, गाय का घी रहेगा तो अति उत्तम रहेगा। और आप बस एकादशी के दिन आप गाय को खिला दीजिए, यकीन मानिए धन की बरसात होगी, कभी धन की कमी नहीं होगी। तो दोस्तों ये छोटा सा उपाय जरूर करिए, इससे बहुत लाभ होगा। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।